सुबह सुबह की जल्दीबाजी में इतना Healthy, tasty और आसान सा नाश्ता खाने मिल जाए तो पूरा दिन बन जाता है। तो चलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही झटपट तरीके से बनने वाला ये बहुत ही tasty सा नाश्ता। इसे एक बार खाएंगे ना तो आप बार बार बनाने वाले हैं, इतनी ज़्यादा tasty और सॉफ्ट बनती है। तो चलिए पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। साथ ही एक छोटी सी घंटी आएगी, उसे भी दबा लीजिएगा ताकि आपके पास रोज़ की नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो यहाँ पर एक कढ़ाई गरम करने रख दी है और इसमें एक टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालेंगे और अब इसे अच्छे तरीके से गर्म होने देंगे। साथ ही थोड़ी सी जीरा डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच। बढ़िया से क्रैकर होने देते हैं और अब डालेंगे आलू। देखिए मैंने आलू यहाँ पर दो बड़े साइज़ के लिए थे और इसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है और अच्छे से धो लिया था। आलू के साथ ही हम प्याज डालेंगे। प्याज को अलग से भूनने की ज़रूरत नहीं है, हमें प्याज को इसके साथ ही डालना है। तो एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था बारीक बारीक चॉप करके, साथ ही एक शिमला मिर्ची। आप अपने हिसाब से और भी सब्जियां डाल सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी, बीन्स, फूल गोभी को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो सब्जियां आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैं यहाँ पर आलू, प्याज और शिमला मिर्च ही डाल रही हूँ और इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरीके से भुनेंगे, यानी बढ़िया से इन्हें कुक करना है। तो इन्हें हम पहले तेल में अच्छे से मिला लेते हैं और जल्दी से कुक करने के लिए थोड़ा सा नमक डाल देंगे हम। तो बिल्कुल ज़रा सा नमक डालेंगे जिससे कि जल्दी कुक हो जाएगा। और आप चाहें तो इसमें और भी मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन अभी हमें मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, हम बाद में बाकी मसाले डालेंगे। तो पहले इसको अच्छे से मिला लेते हैं और कुक कर लेते हैं। तो ढक्कन नहीं लगाना, नहीं तो ये जल्दी से गीले हो जाएंगे। ढक्कन खोल के ही इसे पकाएंगे। ये देखिए बीच बीच में चलाते रहिए ताकि ये जले नहीं और जल्दी से नरम हो जाए। और ये देखिए सारी सब्जियां हमारी अच्छी तरीके से कुक हो चुकी हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से नरम हो गए हैं। ये देखिए आलू बढ़िया से मैश हो रहे हैं। ये देखिए, तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इन सब्जियों को निकालेंगे अलग प्लेट में और इन्हें ठंडा होने देंगे थोड़ी देर के लिए। तो चलिए निकाल लेते हैं इन्हें। और अब हमें बनाना है एक बहुत ही tasty सा बैटर। तो लेना है एक बड़ी सी बोल और इसमें डालेंगे हम बेसन। तो मैंने यहाँ पर एक कप के आसपास बेसन का यूज़ किया है। आप चाहें तो गेहूं का आटा ले सकते हैं, कॉर्नफ्लोर ले सकते हैं, मैदा ले सकते हैं। अब डालेंगे कॉर्नफ्लोर या फिर मैदा। तो मैं चार बड़े चम्मच मैदा यूज़ कर रही हूँ। अगर आप मैदा नहीं खाते हैं तो आप चावल का आटा ले सकते हैं या फिर बिना आटा या फिर कॉर्नफ्लोर डाले भी बना सकते हैं। थोड़ी सी नमक डाल दिए स्वाद के हिसाब से। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। बारीक कटे हुए हरे धनिया के पत्ते लगभग दो बड़े चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट एक छोटे चम्मच, चिली फ्लेक्स, आधी छोटी चम्मच डालेंगे और इन्हें हम मिलाएंगे। इसमें थोड़े से ना हर्ब्स डाल देंगे जो पिज़्ज़ा के अंदर डालते हैं ना, जिससे क्या होगा बहुत अच्छा टेस्ट आता है और ये बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। तो आधी छोटी चम्मच डालेंगे और पूरी तरीके से ऑप्शनल है, ज़रूरत नहीं है डालना। मैंने इसमें हरी मिर्च का यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। आपको अगर तीखा पसंद है तो आप इसमें हरी मिर्च अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। चलिए अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हमें एक गाढ़ा सा घोल तैयार करना है। तो पानी एक बार में मत डालिएगा, नहीं तो बहुत सारी गुठलियाँ हो जाएंगी बेसन की। धीरे-धीरे करके डालेंगे और इसकी गुठलियाँ पहले ख़त्म करेंगे, फिर हम इसकी इसमें पानी डालकर इसका जो कंसिस्टेंसी है वो सही करेंगे। तो देखिए बिल्कुल गाढ़ा घोल तैयार करना है, बहुत पतला फ्लोइंग कंसिस्टेंसी नहीं होनी चाहिए। ये बैटर हमारा लगभग तैयार है। थोड़ी देर इसको रेस्ट करने रख देते हैं। उससे पहले हम इसमें सब्जियां डाल देंगे जो हमने कुक करके तैयार की थी ना, वो सारी सब्जियां हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसको थोड़ी देर रेस्ट करने रखेंगे ताकि ये बढ़िया से सेट हो जाए। तीन चार मिनट बैटर को रखने के बाद देखिए कितने अच्छे तरीके से तैयार हो गया है, गुठलियाँ बिल्कुल नहीं है। तो चलिए पका लेते हैं अब इन्हें। तो यहाँ पर मैंने तवा गरम होने रख दिया है। तवे में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, आधी छोटी चम्मच के आसपास, बहुत ज़्यादा तेल मत डालिएगा। और इसे हम थोड़ा सा फैला लेंगे। तवे को बिल्कुल हल्का सा गर्म करना है, ज़्यादा गर्म मत कीजिएगा। और अब हम थोड़ी सी मोटी लेयर फैलाएंगे। तो यहाँ पर तीन कलछी मैं डाल रही हूँ, ये देखिए। और इसे हम थोड़ा सा मोटा ही फैलाएंगे, ये देखिए। तो मैंने यहाँ पर कलछी से तीन कलछी यहाँ पर बैटर डाल दिया है तवे में। और थोड़ा सा मोटा फैलाएंगे इसलिए क्योंकि सब्जियाँ डाली थी ना, तो बहुत पतला रखेंगे तो वो अच्छे नहीं बनेंगे। चलिए ढक्कन लगा देते हैं और फ्लेम को स्लो टू मीडियम रख देंगे। लगभग दो तीन मिनट के बाद देख सकते हैं कि नीचे की जो साइड्स है ना वो अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं और पैन को ना ईजीली छोड़ देते हैं। ये हमें इसे निकालने में मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो देखिए बहुत ईजीली टर्न भी हो जाएंगे। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से सुनहरे हो गए हैं और अंदर से काफ़ी अच्छे से कुक हो चुके हैं। इसलिए आप इन्हें स्लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाइएगा। थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि नीचे का हिस्सा भी अच्छे से कुरकुरा हो जाए और क्रिस्प हो जाए। अब आप चाहें तो फ्लेम को बढ़ा सकते हैं क्योंकि इन्हें पकाना अब नहीं है, अंदर से सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो चुकी हैं। तो ढक्कन लगा देते हैं थोड़ी देर के लिए। और लीजिए ये हमारा पराठा बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे पराठे भी कह सकते हैं या फिर चीला भी कह सकते हैं क्योंकि ये थोड़े से मोटे हैं तो पराठे की तरह ही दिखते हैं और खाने में बहुत tasty लगते हैं। देखिए दोनों साइड से बढ़िया से क्रिस्प हो चुका है। इन्हें निकाल लेते हैं अलग प्लेट में। देखिए कितने सॉफ्ट और मज़ेदार लग रहे हैं। चलिए इसी तरीके से बाकी के पराठे भी हम बनाकर रेडी करेंगे। तो तवे को मैंने फ्लेम कम करके थोड़ा ठंडा कर लिया था। सेम तरीके से हम थिक लेयर यहाँ पर बैटर की डालेंगे और इसे हम ढक्कन लगाकर कुक कर लेंगे। आप चाहें तो छोटे-छोटे चीला भी बना सकते हैं ताकि बच्चे इजीली खा सकें या फिर tiffin में भी लेके जा सकें। तो यहाँ पर सेम तरीके से हम इसे पका लेंगे और हल्का सा कुरकुरा और क्रिस्प कर लेंगे। और लीजिए सारे पराठे बनकर तैयार हैं। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और बारीक कटे हरे धनिए के पत्तों से गार्निश कीजिए और बहुत ही ज़्यादा tasty लगते हैं, बहुत सॉफ्ट लगते हैं और साथ ही झटपट बन के तैयार हो जाते हैं। आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं अपनी फेवरेट। मैं यहाँ पर इसे प्याज की चटनी और मेयोनीज़ के साथ सर्व कर रही हूँ। ये रेसिपी मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाकर ज़रूर से देखिएगा। घर पर प्याज की चटनी बहुत ही ज़्यादा लंबे टाइम तक चलती है। चलिए हम इसे काट कर दिखाते हैं। ये देखिए, अंदर से बहुत ही टेस्टफुल है ये और बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है। देखा आपने, ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। सुबह सुबह की जल्दीबाजी में इसे ट्राई कीजिए। आप इसे बेसन से बनाने के बजाय चावल के आटे से, मैदे से भी बना सकते हैं या फिर गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। तो आपके पास ऑप्शन बहुत सारे हैं, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ढेर सारे ब्रेकफास्ट की और भी रेसिपीज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। आप मुझे यूट्यूब के अलावा फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो चलिए फिर मुलाकात होगी आपसे अगली एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.